पूरे देश में कहीं से भी अगर खबर आती है कि किसान ने खुदकुशी कर ली तो बहुत तकलीफ होती है सब को तकलीफ होती है आम लोगों को तकलीफ होती है जनता को तकलीफ होती है कोई सुनता है आप लोग भी जब सुनते हो चाहे पंजाब हो चाहे हर्याना हो चाहे महराश्ट हो चाहे मध्यपरदेश हो कहीं अगर कोई किसान गरीब किसान आत्म हत्या करता है तो बड़ी तकलीफ होती है आज अगर आज़ादी के सतर साल के बाद भी हमारे देश में किसानों को खुदकुश ही करनी पड़ रही है तो यह शरम की बात है लेकिन दुख की बात जादा यह है कि तकलीफ मेरे को होती है तकलीफ आपको होती है इन नेताओं को तकलीफ नहीं होती इन पार्टियों को तकलीफ नहीं होती जितने मर्जी किसान मर जाएं जितने मर्जी किसान खुदकुशी कर लें एक साल से मुझे लगता है दुनिया का सबसे बड़ा धरना चल रहा है भी सिंगो बॉर्डर और टिक्री बॉर्डर के उपर दुनिया के इतिहास का सबसे बड़ा धरना चल रहा है एक साल से ग्यारा महीने से उपर हो गए ग्यारा महीने से उपर वहाँ पे बैठे हैं छेसो से ज़्यादा किसान अपने शहादत दे चुके हैं लेकिन इन पार्टियों और इन नेताओं के इनको कोई फरक नहीं पड़ता आज इस मंच से मैं एक बड़ा बयान दे के जा रहा हूं हो सकता है आपको यह लगे केजरीवाल बड़ी बात कर रहा है ऐसे नहीं हो सकता लेकिन केजरीवाल जो कहता है वो करता है मैं बड़ा सोच समझ के बोलता हूं मैं पूरी जिम्मेदारी के साथ आम आदमी पार्टी के तरफ से आपको यह विश्वास दिलाता हूं फर्वरी के महीने में चुनावे मार्च के महीने में नतीजे आ जाएंगे एक अप्रेल के बाद से पंजाब के अंदर किसी किसान को खुदकुश ही नहीं करने देंगे हम लोग हमारी जिम्मेदारी है उसके लिए जो करना पड़ेगा हम करेंगे लेकिन बहुत हो गया आप सत्तर साल हो गए सत्तर साल के अंदर अगर हम यह नहीं इसका मतले हम इनकी नियत खराब थी ऐसा नहीं कि यह हो नहीं सकता इनकी नियत खराब थी पहले कहते थे स्कूल ठीक नहीं हो सकते सरकारी स्कूल दिल्ली में करके दिखा दिया पहले कहते थे सरकारी अस्पतार ठीक नहीं हो सकते थे दिल्ली में करके दिखा दिये मैंने दिल्ली में जब पहला चुनाव लड़ा मैंने का मैं बिजली फ्री कर दूँगा मेरा मजाक उड़ाते थे ये सारे पार्टी वाले दिल्ली में करके दिखाई की नहीं दिखाई आज मैं आपको वादा करके जा रहा हूँ एक अप्रेल के बाद से पंजाब के अंदर कोई किसान खुदकुशी नहीं करेगा किसी किसान को हम खुदकुशी नहीं करने देंगे अभी थोड़े दिन मैंने पढ़ा मैं पंजाब की खेती के बारे में हम सब लोग मिलके पूरी प्लानिंग कर रहे हैं बहुत बड़ी प्लानिंग है मैं एक महीने बाद फिराओंगा वो सारी प्लानिंग आपके सामने रखूंगा और आपको यकीन दिलाओंगा कि जो मैं कह रहा हूँ ठीक कह रहा हूँ लेकिन आज मैं अचानक इसलिए आया हूँ क्योंकि मैंने खबारों में पढ़ा कि पंजाब के अंदर भी जैसे दिली में बेमौसम बारिश की वज़े से फसले बरबाद हो गई पंजाब के अंदर भी बेमौसम बारिश की वज़े से फसले बरबाद हो गई और उसके उपर कोई कारवाई नहीं कर रही सरकार ऐसा मैंने अख़बारों में पढ़ा इसलिए मैं उस मुद्दे के लिए आज यहां पे आया हूँ फिर अख़बार में मैंने पढ़ा चन्नी साब नएने मुख्य मंतरी बने यह चन्नी साब एक गाउं में गए महाँ पे एक किसान को गले लगा लिया उसकिसान का नाम याद नहीं आरा में रहा है हर प्रीथ उसकिसान को गले लगा लिया और बोले मैं मुख्य मुख्य मंतरी आया जिन जिन किसानों की फसले बर्बाद हुई है सब को मुख्य मिलेगा सारे गाउं के लोग बड़े खुश हो गए उनको लगे और अब एक मुख्य मंत्री आया है अभी एक हफ़ता पहले खबार में खबर छपी वो बिचारा हरप्रीत कह रहा है जी गले तो लगा लिया मेरे को सारी बसों के पीछे फोटो भी चिपका दी मेरी गले लगते हुए बोले एक महीना हो गया अभी तक मुख्या नहीं मिला जिसको गले लगाया उसको भी मुख्या नहीं दिया जिस गाउं में गले लगाया उस गाउं के लोगों को भी मुख्या नहीं दिया मैं चन्नी साहब को कई लोग मेरे को आते हैं मेरे को कहते हैं कि चन्नी साहब आजकल आम आदमी की नकल कर रहे है मैं चन्नी साहब को कहना चाहता हूँ चन्नी साहब आम आदमी की नकल करना बड़ा असान है अमल करना बड़ा मुश्किल है वादे करने बड़े असान हैं वादे निभाने बड़े मुश्किल हैं हमाम आदमी पार्टी वाले जो वादे करते हैं वो वादे पूरे भी करते हैं तो मैं चन्नी साब से अपील और फिर मैं पंजाब की जनता को भी कहना चाहता हूं कि जब ओरिजिनल आपके सामने खड़ा है तो फिर डुप्लिकेट को वोट देने से क्या फायदा जब ओरिजिनल आपके सामने खड़े हैं तो फिर नकल्ची को वोट देने से क्या फायदा डुब्लिकेट को वोट देने से क्या फायदा औरीजिनल कोई लो ना औरीजिनल माल लो मार्केट से वोट दोगे तो औरीजिनल माल मिल जाएगा तो मैं अज चन्नि साब से अपील करना चाहता हूँ की पहली बात किसानों के साथ बैठके किसान जत्थे बंदियों के साथ बैठके आप ये हिसाब लगाओ कि फसलों का जो बे मौसम बारिज से धान खराब हुई है उसका और जो गुलाबी सुन्डी की वज़े से फसलें बरबाद हुई है नर्मा बरबाद हुआ है उसका कितना लागत थी कितना नुकसान हुआ जितनी लागत थी कम से कम उतना तो भर पाई करो ये आठजार रुपे कहां से आ गए 8000 रुपे से तो किसीने अभी बोला की 40,000 रुपे दिये 5 एकड़के वो भी 37,000 काट कुटके दिये 37,000 में हमारा क्या होगा 37,000 में तो घर का खर्चा भी नहीं निकलेगा तो जितनी लागत थी कम से कम उतनी लागत तो किसानों को दो दिल्ली में हम दे रहे हैं दिल्ली में मीटिंग बुलाई सारे किसानों की वहीं पे उन्होंने मेरे को सारी कैलकुलेशन करके दी कैलकुलेशन करके उन्होंने बताया जी 18,000 रुपे एकड़के हिसाब से हमारा नुकसान हुआ है वहीं पे उसी गाउं के अंदर अफसरों को हमने ओर्डर करा 20,000 रुपे एकड़के हिसाब से हमने एलान कर दिया और तीन महिने के अंदर ऐसानी की जादा तीन महिने के अंदर सबके अकाउंट के अंदर पैसा चला गया उसके बाद से लेके हमने पॉलिसी बना दी तब से लेके आज तक जितनी बार पिछले साथ साल के अंदर दिल्ली के अंदर किसानों की फसले बरबाद हुई है हमने 20,000 रुपे एकड़के हिसाब से उनको मुआफ़ा दिया है तो मैं चन्नी साब से कहना चाहता हूँ अपील करना चाहता हूँ कि आप भी जितना बरबाद जो फसल की लागत है उस लागत को कम से कम आप इनको दो और मैं पंजाब के किसानों को कहना चाहता हूँ कि अगर चन्नी साब आपको आपकी लागत नहीं देते मेरी आप से हाथ जोड़के विंती है खुदकुशी मत करो खुदकुशी मत करो बड़ी तकलीफ होती है हमें भी तकलीफ होती है हमें अपना बेटा मान लो छोटा भाई मान लो अपना खुदकुशी मत करो मैं समझता हूँ मेरे को किसान बताते हैं अगर हम फसल ना लगाएं बोले तब भी चल जाता है लेकिन अगर पैसा खर्च करके खाद खरीद के बीज खरीद के अगर हम फसल लगाएं पैसा उठाके फसल लगाएं और फसल बरबाद हो जाएं बोला फिर तो हम कहीं के नहीं बचते हैं हमको पैसा वापस करना पड़ता है पैसा वापस करने को होता नहीं है तो हम कहीं के नहीं बचते हैं इसलिए आत्मत्या करने को मजबूर हो जाता है किसान मैं आप सबसे अपील करना चाहता हूँ सारे पंजाब के किसानों से अपील करना चाहता हूँ आत्मत्या मत करना मार्च में सरकार बनेगी अगर चन्नी साहब ने पूरा मुआफजा नहीं दिया 30 अपरेल तारिख नोट कर लो 30 अपरेल तक आपके अकाउंट के अंदर आपका पूरा मुआफजा चला जाएगा दूसरा जितने मजदूर है जिन मजदूरों ने खेत में काम किया फसल बरबाद हो गई जमिदार बिचारा मजदूरों को भी पैसे नहीं दे पाता मैं उन मजदूरों को भी कहना चाहता हूं कि आप भी चिंता मत करो आपको भी उचित मुआफजा कितना मुआफजा देंगे लागत जितनी लागत आती है और जितना आपके साथ बैठेंगे किसान जथे बंदियों के साथ बैठेंगे जैसे दिल्ली के अंदर मैं किसानों के साथ बैठा किसानों ने 18,000 रुपे मांगे हमने 20,000 रुपे दे दिये यहाँ पे कितनी लागत आती है आपके साथ बैठेंगे मार्च के महीने में बैठेंगे जितनी लागत आपकी है इन दोनों बे मौसम बारिश के वज़े से और गुलाभी सुन्दी की वज़े से जितनी भी आपकी बरबाद हुई है उसका मुआफज़ा हम आपको 30 अपरेल तक दे देंगे तो आज दो चीजें एलान करना हूँ एक तो ये एक अपरेल के बाद से पंजाब के अंदर किसी किसान को आत्मत्यानी करने देंगे और दूसरा जितना आपकी लागत आती है अगर कभी भी भविश्य के अंदर फसल बरबाद होती है आम आदमी पार्टी की सरकार बनने के बाद अगर कभी भी फसल बरबाद होती है जो लागत है उस लागत के हिसाब से आपको उचित मुआफजा दिया जाएगा और तीसरी चीज अभी अगर चन्नी साब आप लोगों को उचित मुआफजा नहीं देते क्रिपया हाज जोड़ के अपील है आप कोई गलत कदम मत उठा लेना तीस अपरेल तक आपके अकाउंट के अंदर हम मुआफजा आपके अकाउंट के अंदर डलवा देंगे अभी आप सब लोगों के मैं सुझाव सुन रहा था बहुत अच्छे आप लोगों के सुझाव थे मैं सारे मैंने नोट कर लिये एक आया की नकली दूद भिकरा है बहुत जादा अगर नकली दूद बंद कर दिया जाए तो बहुत सारे किसान है जो डेरी के जरिये उनकी इंकम भी बढ़ेगी और लोगों को असली दूद पीने को मिलेगा इसको जरूर लगू करेंगे एक सुझावाया पशुओं का बीमा कराना चाहिए बहुत अच्छा सुझाव है एक किसी ने शायद हमारा दिल्ली का वो जो हमने घोल बनाया है पराली अभी एक किसान पराली जलाने के लिए मजबूर होता है मजबूरी में जलानी जलानी पड़ती है एक किसान भाई ने बताया कि जिस सबसे ज़्यादा जब वो किसान अपने खेत की पराली जलाता है सबसे ज़्यादा धुआ तो उस किसान के परिवार को जहिलना पड़ता है वो किसान बिमार होता है उस धुएं की वज़े से दिल्ली के अंदर हमने क्या किया हमने गोल बनाया है उस घोल को अगर आप अपने खेथ में छिड़क दो तो आपकी पूरी वो जो पराली है वो गल जाती है और गल के खाद बन जाती है वो 10 से 15 दिन के अंदर और उसके अंदर वो उसके बाद वो खाद जो है वो आपके खेथ को और ज़प जाओ गरती है आपकी अगली फसल जो है वो और बढ़ती है ये घोल पूरा घोल दिल्ली सरकार अपने पैसे पे बनवाती है और अपने पैसे पे पूरी दिल्ली के सारे किसानों के खेत में फ्री छिड़काओ करती है यह हम पंजाब में भी करेंगे आपको पराली जलाने के जुरूरत नहीं पड़ेगी आपके खेतों के अंदर उस घोल का छिड़का हो फ्री में करेंगे लेकिन एक और बड़ी मज़े की बात है पंजाब के अंदर मैंने कई लोगों से बात करी पराली से कोईला बनता है पराली से बिजली बनती है पराली से गत्ता बनता है और यह पंजाब के अंदर मैंने 6-7 ऐसी फैक्टरियां देखी है उन सारे फैक्टरी वालों को मैंने दिली बुला के उनसे बात की आप सोच के देखो अगर पूरे पंजाब के अंदर हम इतनी सारी फैक्टरियां लगा दें जो पराली को इस्तेमाल करके कोईला बनाने लगे बिजली बनाने लगे एक तो किसान को हजार रुपे एकड़ के हिसाब से पराली के पैसे मिलने लगेंगे जलाने के जरूरत नहीं पड़ेगी और वो फैक्टरी वाला खुद आपकी पराली काटके ले जाएगा आपका कोई पैसा नहीं लगेगा आपको हजार रुपे एकड़ मिलेगा और पूरे किस पंजाब के अंदर इतनी फैक्टरियां लग सकती है कि इतने बच्चों को रोजगार मिलेगा अभी एक किसी ने बोला एग्रो प्रोसेसिंग इंडस्ट्री लगाने के लिए बहुत अच्छा सुझाव है तो यह जैसे पराली है इसी तरह से ना जाने कितनी एग्रो प्रोसेसिंग इंडस्ट्री लगा सकते हैं और इसमें अपने को अमबानी यडानी को नही लाना किसानों के गृ görep मिलके किसानों के बच्चों के गृप मिलके अब आपको कैनेडा भेजने की जिरूरत नहीं है अपने बच्चों को यहीं पे आपके गांगे अंदर इंडस्टरी लगाएंगे आपके शहर कें अंदर इंड़स्टरि लगाएंगे इतनी इंड़स्टरि लग सकते है इतना इतना विकास हो सकता है एक किसी ने बड़ा अच्छा सुझाव दिया डीयेपी की फैक्टरी लगाने का बिल्कुल सही बोल रहे हैं कि हमारे किसान गरीब किसान उन्हीं की फैक्टरी में जाके काम करते हимся और वहीं का डिय एपी जो है हमारे पंजाब के अंदर इस्तेमान रो dua हम क्यों नहीं लगा सकते डिय एपी की फैक्टरी लगानी चाहिए बहुत अच्छे अच्छे सुझावाई है इन सारे सुझावों को मैंने नोट किया है और अंत में वो अमन प्रीत ने जो बोला था वो कहा है वो लड़का अमन प्रीत बच्चे मैं आपको भरोसा दिलाना चाहता हूँ हम मिलके करेंगे जैसे दिल्ली के अंदर हमने स्कूल बदल दिये सरकारी स्कूलों के इस साल नतीजे सरकारी स्कूलों के बच्चों के 99.8 प्रतिशत नतीजे आए 99.8 परसेंट नतीजे है सोच सकते हो सरकारी स्कूलों के बच्चों के नतीजे 99.8 परसेंट आए है अगर हम दिल्ली के सरकारी स्कूल बदल सकते हैं, दिल्ली के सरकारी अस्पताल बदल सकते हैं, दिल्ली की बिजली पानी सड़के बदल सकते हैं, तो पंजाब की खेती भी बदल सकते हैं, मिलके बदल सकते हैं तो मैं आपको यकीन दिलाना चाहता हूँ पंजाब के अंदर जब मौका मिलेगा खेती को इज्जत का धंदा बनाएंगे खेती को मुनाफे का धंदा बनाएंगे और जो अभी भगवन भाई ने बोला कि सबसे उपर पहले नमबर पे खेती होगी दूसरे नमबर पे व्याप करी होगी है इसको वैसे ही करेंगे इसकी मैं पूरी जैसे मैंने का बहुत बड़ी प्लानिंग कर रहे हैं हम लोग एक डेड़ महिने के बाद मैं दुबार आपके बीच में आऊंगा सारी पूरी प्लानिंग करके आज केवल इस चीज़ के लिए था क्योंकि दिल में साडिनाल जुडनले सस्क्राइब करो बन्नेरा टीवी अथे नोटिफिकेशनले बेल आइकाम्ते क्लिक करो